हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी। तो rajasthan gk की टॉपिक वाइज सीरीज में आज का हमारा टॉपिक है राजस्थान की मुख्य मिट्टियाँ, और इन मिट्टियों से जुड़े अब तक जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं और जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आए हैं वो सारे कवर करेंगे। तो पूरा वीडियो देखना है और लास्ट में टोटल स्कोर बताना है कि कितने क्वेश्चंस आपने सही किए हैं। इस तरह की और भी वीडियोस लेने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अगर नहीं किया है तो इस बटन पर ओके कर दीजिए। और इसके अलावा और जितने भी rajasthan gk के जो टॉपिक है उन पे जो वीडियोस है उनकी मैंने प्ले लिस्ट बना दी है। प्ले लिस्ट में जाइए, वहाँ पर टॉपिक है एक नाम देख लेना, rajasthan gk wise test series, उसमें सारे टॉपिक वाइज आपको टेस्ट एक जगह मिल जाएंगे। तो वो, वो एक जगह। ओके गाइस, तो क्या करना, हमेशा की तरह एक बार वीडियो को फटाफट सारे के सारे लाइक कर दीजिए और प्रत्येक क्वेश्चन का ऑप्शन बताना है कि क्या सही रहेगा और लास्ट में टोटल है वो स्कोर बताना है। ठीक है, तो चलिए करते हैं।
और पहला हमारा है कि काली अथवा रेगर मिट्टी जो है वो किस फसल की खेती के लिए सबसे ज़्यादा उपयुक्त होती है। काली या जिसको रेगर मिट्टी कह दीजिए, काली मिट्टी कह दीजिए, एक ही बात है। और ये कपास के उत्पादन के लिए सर्वोत्तम उत्तम मानी जाती है। तो डी है वो आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दो है कि सर्वाधिक उपजाऊ माने जाने वाली मिट्टी कौन सी है। सबसे ज़्यादा उपजाऊ मिट्टी कौन सी है राजस्थान की? तो दोमट मिट्टी, दोमट मिट्टी सबसे उपजाऊ मिट्टी है। सी आपका राइट आंसर। ओके, तीन नंबर है कि राजस्थान में लवणीय मृदा का सर्वाधिक प्रसार बताना है कि लवणीय मिट्टी राजस्थान के कौन कौन से जिलों में है। लवणीय मिट्टी का सर्वाधिक विस्तार है वो है जालोर में और बाड़मेर में। जालोर और बाड़मेर में है, तो सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चार आपका है कि अरावली पर्वतीय क्षेत्रों में मृदा अपरदन का कारण कौन सा नहीं है। ठीक है, तो ज़्यादा पशुचारण से भी होता है, वनों की विनाश की वजह से भी होता है और अविवेकपूर्ण कृषि के भी वजह से भी होता है, लेकिन वायु की वजह से पर्वतीय क्षेत्रों में मृदा अपरदन नहीं होता। ठीक है, तो वायु हो जाएगा राइट आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर पाँच आपका है कि मृदा में लवणीयता की समस्या का समाधान बताना है। मृदा में लवणीयता की समस्या का समाधान क्या हो जाएगा कि खेतों में हम रॉक फास्फेट का यूज कर सकते हैं। खेतों में रॉक फास्फेट का यूज करके इसका समाधान किया जा सकता है। बी आपका राइट आंसर। अगला है कि मिट्टी में क्षारीयता की समस्या का समाधान क्या है। मिट्टी अगर क्षारीय है तो जिप्सम का प्रयोग किया जा सकता है, जिप्सम का प्रयोग किया जा सकता है, तो बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट है कि राजस्थान में पहला मिट्टी प्रशिक्षण प्रयोगशाला कब स्थापित की गई थी? राजस्थान की पहली मिट्टी प्रशिक्षण प्रयोगशाला की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ अट्ठावन में, नाइनटीन फिफ्टी एट में। बी आपका राइट आंसर। नेक्स्ट कि राजस्थान में पहली मिट्टी प्रशिक्षण प्रयोगशाला है वो कौन से जिले में की गई थी जो उन्नीस सौ अट्ठावन में बनी थी? ये कौन से जिले में इसकी स्थापना की गई थी? तो पहली बनी थी मारवाड़ में, जोधपुर में बनी थी। बी हो जाएगा आपका राइट आंसर।
ओके, नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है कि राजस्थान में निम्नलिखित किन जिलों में लाल लोमी मिट्टी पाई जाती है? लाल लोम मृदा है वो कौन कौन से जिलों में? तो ये दक्षिणी राजस्थान में होती है, बांसवाड़ा और डूंगरपुर का एरिया जो है वहाँ पर, तो बांसवाड़ा डूंगरपुर सही आंसर, सी आपका राइट आंसर। दस है कि हाड़ौती पठार जो है वहाँ पर किस प्रकार की मृदा पाई जाती है, मिट्टी पाई जाती है? हाड़ौती में जो है वो काली मिट्टी है, यानी वर्टिसोल्स मिट्टी पाई जाती है, वर्टिसोल्स प्रकार की मिट्टी पाई जाती है दक्षिणी पूर्वी राजस्थान में, यानी हाड़ौती क्षेत्र में काली मिट्टी, एक नंबर राइट आंसर। ग्यारह है कि इनमें से कौन सा जोड़ा है जो कि सही नहीं है? ठीक है, उदयपुर में और चित्तौड़गढ़ में लाल काली मिट्टी सही है, अलवर जयपुर में दोमट मिट्टी ये भी सही है, श्री गंगानगर हनुमानगढ़ में बलुई मिट्टी भूरी बलुई मिट्टी ये सही नहीं है, हनुमानगढ़ नहीं है तो सी गलत हो जाएगा, कोटा झालावाड़ में काली मिट्टी ये भी सही है, तो सी आपका राइट आंसर है। बारह की राजस्थान में मिट्टी अपरदन का सर्वाधिक क्षेत्र किस क्षेत्र में पाया जाता है? मिट्टी अपरदन का सर्वाधिक क्षेत्र पाया जाता है, ये इसमें ऑप्शन में गंगानगर हो जाएगा, गंगानगर में, तो डी आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है कि राजस्थान में किस प्रदेश में एंटीसोल समूह की मृदा पाई जाती है? एंटीसोल समूह की मृदा पाई जाती है पश्चिमी राजस्थान में, एंटीसोल मिट्टी पश्चिमी राजस्थान में, बी है वो आपका राइट आंसर। चौदह है कि इनमें से कौन सा जोड़ा जो है वो सही नहीं है, यानी लाल लोम मिट्टी डूंगरपुर में सही है, पर्वतीय मिट्टी उदयपुर में सही है, पीली भूरी मिट्टी बीकानेर ये गलत है, सी गलत है, गहरी मध्यम काली कोटा में ये भी सही है, तो सी हो जाएगा राइट आंसर। पंद्रह की राजस्थान में कौन से जिलों में लाल लोमी मिट्टी पाई जाती है? लाल लोमी मिट्टी दक्षिण राजस्थान में, तो डूंगरपुर और उदयपुर, अगर डूंगरपुर उदयपुर के साथ में अगर बांसवाड़ा होता तो भी सही होता साथ में, तो बांसवाड़ा में भी पाई जाती है, ठीक है, तो बांसवाड़ा डूंगरपुर उदयपुर दक्षिण राजस्थान का एरिया जो है वहां पर, तो राइट आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट है कि राजस्थान में सर्वाधिक क्षेत्र पर कौन सी मिट्टी पाई जाती है? सबसे ज़्यादा एरिया पे मिट्टी पाई जाती है एरिडोसोल्स मिट्टी या एंटीसोल्स मिट्टी, ठीक है, एरिडोसोल्स मिट्टी या एंटीसोल्स मिट्टी, तो राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट कि राजस्थान में भूरी मिट्टी का प्रसार है वो कौन से क्षेत्र में है? भूरी मिट्टी पाई जाती है बनास नदी बेसिन का जो एरिया है वहाँ पर भूरी मिट्टी है, तो बनास बेसिन की मिट्टी कैसी है? भूरी मिट्टी। ये क्वेश्चन इस तरह भी हो सकता है कि बनास बेसिन में किस प्रकार की मिट्टी है, तो भूरी मिट्टी पाई जाती है। अठारह नंबर कि राजस्थान के जिलों में लाल लोमी मिट्टी, ये क्वेश्चन हमारा रिपीट हो गया है थोड़ा सा, तो लाल लोमी मिट्टी ये दक्षिण राजस्थान बांसवाड़ा डूंगरपुर के जिले में, उदयपुर के एरिया में, तो सी आपका राइट आंसर। चलिए, कौन सी मिट्टी में सर्वाधिक नाइट्रोजन की मात्रा पाई जाती है? नाइट्रोजन की सर्वाधिक मात्रा पाई जाती है काली मिट्टी में। काली मिट्टी जो दक्षिणी पूर्वी राजस्थान में होती है हाड़ौती के क्षेत्र में, एक नंबर राइट आंसर।
अगला है कि कौन सा पीएच मान प्रास क्षारीय मृदा की सूचक है? ठीक है, क्षारीय मृदा का पीएच मान होता है वो आठ से ऊपर होता है, आठ से ऊपर होता है, डी आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है कि किस प्रकार की मृदाएं लिथोसोल्स भी कहलाती है? लिथोसोल्स किसको कहा जाता है? ये पर्वतीय मिट्टी जो होती है, पर्वतीय जो मृदा होती है उसको कहा जाता है। तो राइट आंसर आपका सी हो जाएगा, पर्वतीय मिट्टी यानी लिथोसोल्स मिट्टी। अगला है कि निम्न में से कौन से जिले में सबसे ज़्यादा परती भूमि पाई जाती है? परती भूमि सबसे ज़्यादा जो है वो है जोधपुर में, परती भूमि जोधपुर में है, तो एक नंबर राइट आंसर। अगला है कि इनमें से कौन सा जोड़ा जो है वो सही नहीं है? ठीक है, कौन सा जोड़ा जो है सही सुमेलित है वो बताना है। एरिडोसोल्स अजमेर उदयपुर गलत है, एल्पीसोल्स बीकानेर गंगा नहीं ये भी नहीं होगा, इनसेप्टीसोल्स भीलवाड़ा पाली ये सही हो जाएगा। इनसेप्टीसोल्स भीलवाड़ा और पाली यानी सी है वो आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट है कि राजस्थान के किस प्रदेश में वर्टी मृदा पाई जाती है? वर्टीसोल्स, वर्टी मृदा किसमें पाई जाती है? वर्टीसोल्स यानी काली मिट्टी जो है, और ये हाड़ौती के क्षेत्र में आती है, हाड़ौती पठार में वर्टीसोल्स, तो एक नंबर राइट आंसर। नेक्स्ट है कि राजस्थान में लवणीय मिट्टी कहाँ पर पाई जाती है? ठीक है, लवणीय मिट्टी का विस्तार इनमें से कोटा जिले में है। देखिए अगर यहाँ पर जालोर बाड़मेर होता तो भी आंसर हो जाता, तो इसके अलावा कोटा है तो भी सही हो जाएगा। चलिए अगला है कि राजस्थान में नागौर में, पाली में, बाड़मेर और जैसलमेर जिलों में किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? तो ये पश्चिमी राजस्थान का एरिया में नॉर्मली जो है वो बलुई मिट्टी पाई जाती है, तो बलुई मिट्टी हो जाएगा राइट आंसर, एक नंबर सही आंसर। चलिए रेह, कलर और ऊसर ये किस मृदा के अन्य नाम है? ये नॉर्मली लवणी मिट्टी को कहा जाता है, उसे मिट्टी या कलर मिट्टी या रेह मिट्टी। तो लवणीय मृदा जो कि जालोर, बाड़मेर, कोटा के भूभाग में पाई जाती है, नागौर में भी है थोड़ी सी। चलिए हाड़ौती पठार में कौन से प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? हाड़ौती पठार में यानी दक्षिणी पूर्व राजस्थान में काली मिट्टी पाई जाती है, मध्यम काली मिट्टी पाई जाती है जो कि कपास के उत्पादन के लिए अच्छी होती है, कपास के उत्पादन के लिए अच्छी होती है, तो राइट आंसर हो जाएगा आपका बी, इसका सही आंसर है। अगला है कि राजस्थान में किस स्थान पर इनसेप्टी सोल्स मिट्टी पाई जाती है? इनसेप्टी सोल्स मृदा है वो नहीं पाई जाती, ठीक है, किस क्षेत्र में नहीं पाई जाती? राजसमंद में है, भीलवाड़ा में है, सिरोही में भी है, बूंदी में नहीं है क्योंकि बूंदी हाड़ौती क्षेत्र का ऐसा है जहाँ पर काली मिट्टी पाई जाती है, वर्टिसोल्स पाई जाती है, इन सेफ्टी सोल्स नहीं। यहाँ पर यह जरूर याद रखिएगा कि इन सेफ्टी सोल्स मिट्टी किन किन में पाई जाती है, तो भीलवाड़ा भी आ जाता है इसके अंतर्गत। चलिए अगला है कि राजस्थान के निम्नलिखित में से किस जिले में अवनालिका अपरदन की समस्या सबसे ज़्यादा है? और अवनालिका अपरदन की समस्या कोटा में है जो चंबल नदी से सर्वाधिक होती है, डी आपका राइट आंसर।
चल अगला है कि राजस्थान में मृदा में लवणीयता और क्षारीयता की समस्या कहाँ पाई जाती है? लवणीय और क्षारीयता की समस्या है वो पाली जिले में है, पाली जिले में ज़्यादा है, तो राइट आंसर आपका एक नंबर सही आंसर। नेक्स्ट है कि इनमें से कौन सा जोड़ा है जहाँ पर लाल पीली मिट्टी पाई जाती है? लाल पीली मिट्टी जो है इसका विस्तार है खासतौर अजमेर सिरोही ये जिला जो है, अजमेर और सिरोही में, डी आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है कि राजस्थान में मरुस्थलीय बालू का प्रमुख स्रोत निम्न में से क्या है? मरुस्थलीय बालू का प्रमुख स्रोत क्या है? ये खासतौर से प्राचीन नदियों के द्वारा लाई गई जो मिट्टी है, प्राचीन नदियों के द्वारा लाई गई मिट्टी इसका मुख्य स्रोत है, एक नंबर आपका राइट आंसर। चौंतीस की राजस्थान के किस जिले में कैल्सी और थीड पाई जाती है? कैल्सी और थीड है वो राजस्थान के कौन से जिले में पाई जाती है? तो ये सीकर जिले में ज़्यादा है, सीकर में, राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। चलिए पैंतीस है कि निम्नलिखित में से कौन सी मृदाएं द्वितीय पोषण तत्वों का उदाहरण नहीं है? द्वितीय पोषण तत्वों का उदाहरण कौन सा नहीं है? बोरोन है, मैंगनीज भी है, कॉपर भी है, पोटास नहीं है, पोटास तो बी आपका राइट आंसर। अगला है कि निम्नलिखित में से किस जिले में भूरी मिट्टी का विस्तार है? भूरी मिट्टी देखने को मिलती है तो इनमें से सवाई माधोपुर में, सवाई माधोपुर में भूरी मिट्टी का विस्तार है, तो डी आपका राइट आंसर। सैंतीस की ऊसर मृदा है वो किसको कहा जाता है? जो खारी और लवणीय मिट्टी होती है, खारी और लवणीय मिट्टी होती है उसको कहा जाता है, कलर कह दीजिए, रे कह दीजिए। ओके, अगला है कि कपास हेतु सबसे सर्वोत्तम मिट्टी कौन सी है? कपास के उत्पादन के लिए सबसे अच्छी मिट्टी है वो काली मिट्टी है, काली मिट्टी। और नेक्स्ट आपका है कि ह्यूम की मात्रा सर्वाधिक कौन सी मिट्टी में पाई जाती है? ह्यूमस की सर्वाधिक मात्रा जो पाई जाती है ये जलोढ़ मिट्टी में पाई जाती है, सी आपका राइट आंसर। चालीस की मिट्टी में सर्वाधिक विषमताएं हैं वो कहाँ पर पाई जाती है? सर्वाधिक विषमताएं पाई जाती है सुमेरपुर में, और सुमेरपुर है ये है पाली जिले में, तो सी आपका राइट आंसर। ओके, इकतालीस है कि बीड़ भूमि का विस्तार कोटा जिले में कितने हेक्टेयर में है? ये लगभग है एक पॉइंट तीन दो लाख हेक्टेयर में, एक पॉइंट तीन दो लाख हेक्टेयर में, तो बी आपका राइट आंसर। और क्वेश्चन नंबर बयालीस की लवणीय मिट्टी से उत्पन्न समस्या क्या कहलाती है? तो लवणीय मिट्टी से उत्पन्न समस्या वो सेम कहलाती है, तो राइट आंसर आपका हो जाएगा एक नंबर। तो ये थे टॉप बयालीस क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में बार बार आते हैं। कितने सही किए आपने कमेंट करके बता दीजिए फटाफट, वीडियो को एक बार लाइक कर दीजिए। और इसके अलावा अगर आपने पहले की टॉपिक की अगर सीरीज नहीं देखी है तो आप प्ले लिस्ट में जाइए, वहाँ पर मैंने एक अलग प्ले लिस्ट बना दी है rajasthan gk topic wise test के नाम से। सारी टॉपिक वाइज टेस्ट सीरीज वहाँ पर मिल जाएगी। पीडीएफ लेनी है तो टेलीग्राम चैनल से ले लेना, इंस्टाग्राम यूज करते हो तो मुझे भी ऐड कर लेना, वहाँ पर कर सकते हैं। और वीडियो की डिस्क्रिप्शन में फेसबुक पेज का, इंस्टाग्राम का, व्हाट्सएप का और टेलीग्राम का लिंक दे रखा है मैंने, तो डायरेक्ट उस लिंक पे जाके आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो लाइक कर दीजिए और इसको शेयर कर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। और साथ में आप भी किसी अगर विशेष टॉपिक पर टेस्ट सीरीज चाहते हैं तो आप उसका कमेंट करके नाम बता सकते हैं, ताकि उस पर एक अलग से पूरी नई टेस्ट सीरीज बनाई जा सके। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.